प्रधान मंतरी नरेंद मोदी ने गरीबों के लिए अपना घर यानी प्रधान मंतरी आवास योजना की शुरुआत की और इसे पूरे देश भर में बड़े ही शिद्दत से लोगों ने पसंद भी किया लाखों लोगों को आज अपना घर मिल गया है और खुशी जनता के चेह कर बनने वाला प्रधान मंतरी आवास योजना चार मंजली इमारत बन गया नगर्विकास मंतरी ने घोटाले को उजागर करने के लिए मीडिया को धन्यवाद देते हुए कारवाई करने की बात कही है यह बहु मंजली इमारत जो आप देख रहे हैं यह होटेल नहीं और ना गीता देवी की आयव प्रमान पत्रक और वास्तविक दस्तावेज के आधार पर 2016-17 में आवंटीत हुआ था देखते ही देखते 2019 में प्रधान मंतरी आवास बहु मंजली इमारत में तबदिल हो गया वाड 27 के वाड पासर बिहारी महतो का कहना है कि सभी दस्तावेजों की जाच कर इन्हें आवास दिया गया था मकान पूरा होने के पाद इसमें बोड भी लगाया गया था लेकिन अचानक इसमें बहु मंजिला इमारत खड़ी हो गई घर के लिए सेलेक्शन हुआ है जो लाभूक की इनको आवास मिला है वो लाभूक 365 दिन में 100 दिन नगर निंगम के दरवाजा खटकटा रहे लेकिन उनका पेमेंट नहीं जा रहे हमारे नजर में वो लाभूक और गरीब होता जा रहा हूँ अपने नोकरी छोड़ करके यह पेमेंट के लिए आरहे यहां डेली घुमाया जा रहा यहां पे आप देख सकते हैं दो लेप्टव है एक ऐसा लेप्टव है जिसमें की सिर्फ दिखाया जाता नाम की आपका नाम पेमेंट चल जागा लेकिन यह जाता नहीं उसका उधारन में खूद हूँ हमारे वाड का अचार संगीता लोकसभा अचार संगीता से पहले नाम चड़ाता है लेपटब में आज तक वो पेमेंट अभी तक भुकतान नहीं किया गया सफ़ा जाहिर होता है कि इन लोग के उपर कोई पधिकारी है जो कि जिनके सारा से पेमेंट जाता है यह लाबुक घूम रहे हम लोग को लगता है हम लोग बेकार यहां नगर निगा में जीत क्या है जिदी हम लोग जीतने के बाद लाबुक जदी नगर निगा में गूम रहा है तो बेकार का हम लोग को जिताया गया, हम लोग को इनकी आवाज के लिए जिताया गया, लेकिन यह देवगर नगर निगम भरष्ट हो चुका है, आवाज विभाग में कोई कार धंग से नहीं हो रहा, ऐसी इस्तिती रही, तो हम लोग आठ तारीक को धरना पर बैठेंगे, न तो बस बानगी भर है, जहां एक लाभुक अचानक अमीर हो गया, और प्रधान मंत्री आवाज को बहु मंजिला इमारत में तब्दिल कर दिया, मामला उजागर होने के बाद लाभुक ताला बंदी कर फरार है, लेकिन बाद यहीं खत्म नहीं होती, नगर निगम में आए पिन आवास को लेकर हंगामे की स्थिती बनी रहती है, हम आपको लिए चलते हैं देवघर नगर निगम, यहां लाभुकों की भीड, इसमें से कई ऐसे लाभुक हैं जो बाहर परदेश में मलतूरी करते थे, लेकिन प्रधान मंत्री आवास योजना को लेकर यह देवघर यह सोच कर लोट आए कि उन्हें आवास मिलेगा और उनका सपना साकार हो जाएगा, लेकिन निगम इन्हें दो साल से दोडा रहा है, अब सुनिए यह मजदूर क्या कहते हैं? निगम में परशान हैं तो निगम में परिशान हैं तो गहर काहिए है यह मजदूर क्वादरी में हैं कमाने खाने वोला दो साल से नगर निगम में परशान हैं इसा नहीं है कि इसमें मनमानी सिर्फ वाड पारसदों की ही है क्योंकि कई वाडों के वाड पारसद आवास के लिए अनुशंसा करते हैं लेकिन निगम में उसे लटका दिया जाता है कहीं पैसे की डिमांड होती है तो कहीं कोई और कारण बता कर उन्हें वापस बैरंग लोटा दिया जाता है जबकि इन मजदूरों के पास सभी दस्तावेज मौजूद है वो तो उसमें जिसमें हम लोग उसको योजना आया था उसमें खाली जमीन था खाली जमीन में ही वो काम किये थे और उसका जो भी परक्रिया है उस सपत पत्र में अपने सिलिक के भी दिये हैं प्रधान मंत्री अवास योजना को लेकर लगातार अधिकारियों से जवाब तलग किया गया लेकिन कोई मुकमल जवाब नहीं मिला और ये इस बात की और इसारा करता है कि देवगर में आवास घोटाला जरूर हुआ है और इस बावत जब नगर विकास मंत्री सिपी सिंग देवगर पहुँचे तो उनके सामने हमने सारी बाते रखी तो मंत्री जी का जवाब था बोलने वाले बोलते हैं इन्हें पुरूफ चाहिए जब हमने उन्हें सारा प्रूफ दिखाया तो मंत्री ने भी माना की आवाज घोटाले हुए है और इसमें करमचारी और अधिकारियों की मिली भगत है अब ऐसे में मंत्री ने कठोर कारवाई की तो बात कही है इस तरह की बाते मैं शूंता रहता हूँ लिगन आज तक एक व्यक्ति ने भी इस तरह की कोई कंपलेन ने लिया मैं एक बात कहना चाहता हूँ चुकि आपने ऐसा प्रस्ट नगळा किया है तो मैं समयता हूँ एक समाजिक प्रानी होने के नाते हर व्यक्तिक का दाई तो बनता है कि ऐसे गलत काम हो रहे है या हुए है तो उसको उजागर करना चुकि आप मीडिया के लोग है स्वाभावी गुरूप से आपका काम है इस तरह की चीज़े उजारगर करना है मैं आज साम को साथ मुझे तटूँ यानि यह दूंका इंटर सिटी से फिर वापस लोड़ना है मुझे एक प्रूप भी ऐसा हुआ है तो दें हम आपको देता है मैं करा रहा हूँ लाके दूझे मैं तुरंट इस पर करवाई करूँगा और जो इसमें दोसी होंगे उन पर करवाई करने में तीन दिन से ज़्यादा समय नहीं लगेगा कुल मिलाकर गरीबों को अपना मकान मिले उनके सरपर भी छथ हो और उनके भी सपने साकार हो इसी सपने को साकार करने के लिए प्रधान मंत्री ने इस योजना की शुरुआत की थी लेकिन अधिकारियों की मनमानी ने इसे घोटाला बना दिया जरूरत है एक कारवाई की ताके वाजीव गरीबों को उनका हक मिल सके नगर विकास मंत्री ने घोटाले को उज्यागर कर मीडिया को धन्यवाद देते हुए कारवाई की तो बात कही है देखना दिल्चस्प होगा की महा घोटाले का परदाफास तो हो गया अब कारवाई कब तक होती है सबरंग समचार के लिए देवगर से सुनील कुमार की रिपोर्ट